सो लास्ट वीडियो का टॉप मोस्ट जो लाइक कमेंट था कि आप अपना वन मिनट STRATEGY हमारे साथ रिवील करो, तो उसी के ऊपर आज की वीडियो होने वाले कि मैं कैसे ट्रेड करता हूँ। जब वन मिनट ट्रेड करता हूँ तो मैं कौन से लॉजिक देखता हूँ, कौन कौन से फैक्टर देखता हूँ और मैं कैसे ट्रेड करता हूँ। जो भी मैंने ट्रेड लिया, लाइव ट्रेड लिया, उसी चीज़ को मैं रिकॉर्डिंग किया हूँ एंड आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँ। कल भी मैंने उस चीज़ को रिकॉर्ड किया था बट वो सेशन के चलते कल लेट हो गया, जिस बेसिस पे मैंने वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। बट आज का जो भी मैंने ट्रेड लिया उसी को मैंने रिकॉर्डिंग किया, उसके साथ मैंने वन बाई वन वहाँ पे मैंने कन्वर्सेशन भी किया है कि मैंने वहाँ पे लॉजिक क्या था एंड किस बेसिस मैंने ट्रेड लिया था। सारा चीज़ मैंने आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। एंड लास्ट कुछ दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाता, आई थिंक फाइव मंथ से वो शायद मैंने लास्ट वीडियो अपलोड किया था इस चैनल पे। एंड जैसे मैंने आप लोग को बोला था कि 2024 पे इस पे मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करूंगा, Quotex का हो या फिर Crypto का हो या फिर forex का हो, जो भी मैं ट्रेड लूँगा वो ट्रेड मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, एनालिसिस शेयर करूँगा, ताकि बहुत सारे लोग हैं जो नॉर्मली ये जो ग्लोबल मार्केट पे ट्रेड करते हैं, जो ऑडियंस बेस्ड है मेरा वर्ल्ड वाइड है, अगर कहीं भी आप बाहर कंट्री में रहते हो एंड वहाँ से आप वीडियो देख रहे हो तो मस्ट कमेंट करना, ताकि मुझे भी पता चलेगा और भी कौन कौन सा कंट्रीज़ के यूजर साइज मतलब यूजर्स मुझे देखते हैं। बिकॉज मैं स्टैटिस्टिक देख रहा था, फोर्टी परसेंट इंडियन है, ठीक है, अराउंड थर्टी परसेंट बांग्लादेश से, ट्वेंटी परसेंट शायद अराउंड पाकिस्तान से, एंड रेस्ट जो दस परसेंट है ग्लोबल मार्केट से बाहर, जैसे यूएस यूके ये सबसे। ठीक है, हर किसी पे आपको बढ़ाना चाहिए। साइकोलॉजी, नॉलेज, रिस्क मैनेजमेंट हर एक प्लेटफॉर्म पे होना चाहिए। बिना रिस्क मैनेजमेंट का तो आप प्रॉफिट नहीं कर सकते हो। अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म में आप ट्रेड कर रहे हो, पहला प्रायोरिटी आपका साइकोलॉजी होना चाहिए, सेकंड प्रायोरिटी आपका रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए, थर्ड प्लान आपका होना चाहिए ट्रेड प्लान। जो भी आप सेटअप पे आप ट्रेड करो थर्डली आएगा। ऐसा नहीं कि आपके पास हंड्रेड परसेंट सेटअप होगा तभी जाकर प्रॉफिट कर पाओ। कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट इस दुनिया में है नहीं। तो हमें हमेशा अपना माइंडसेट को कंट्रोल करना चाहिए एंड उस माइंडसेट के हिसाब से आपको अपना ट्रेड प्लान करना होगा। फर्स्ट प्रायोरिटी आपका क्या होना चाहिए, जो भी आप माइंडसेट लेके आ रहे हो। जैसे मेरा डेली का एक गोल है कि मैं इतना डॉलर का मेरा प्रॉफिट होगा तो मैं वहाँ पे स्टॉप करूँगा, या फिर इतना डॉलर का मेरा लॉस होगा तो मैं स्टॉप कर दूँ। जैसे मेरा डेली का टारगेट होता है ये Quotex का तीन हज़ार डॉलर का, तीन हज़ार डॉलर प्रॉफिट करूँगा या मैं तीन हज़ार डॉलर लॉस करूँगा। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो मैं प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए कोशिश करता हूँ, अगर लॉस हो गया तीन हज़ार डॉलर तो मैं वहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ सिंपली, ठीक है। तो इसका भी जो भी कंप्लीट है डिटेल मैं आप लोग को आगे एक रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूँ। कितना आपके पास कैपिटल रहेगा तो कितना आपको ट्रेड लेना चाहिए, अगर आपका वन स्टेप मार्टिंगेल पे जाता है तो वहाँ पे आपको कितना और ट्रेड लेना चाहिए, रिकवर करना होगा तो वहाँ पे आपको कितना रिस्क लेना चाहिए। तो रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर मैं आपको एक वीडियो बनाने वाला हूँ सेपरेटली, जहाँ पे मैं आपको कंप्लीट ये सारा चीज़ एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तो आज के जो वीडियो बेसिकली जैसे प्रीवियस वीडियो पे आप लोग कमेंट किए थे और उसमें मोस्ट लाइक था कि वन मिनट STRATEGY आप लोग आप ट्रेड करते हो तो उसका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा रहता है, तो आप कैसे ट्रेड करते हो उसके ऊपर हमें एक्सप्लेन कीजिए, एंड अगर उसके साथ कुछ एक्सपेक्टर होता है तो हमारे साथ शेयर करो। तो उसके साथ ना मैंने नेक्स्ट वीडियो जो मैं अपलोड करूँगा तो वहाँ पे आपको वन मिनट STRATEGY का एक सेटअप देने वाला हूँ। बिकॉज देखो ऐसा साइकोलॉजी हर किसी के पास नहीं होगा। जो मैं साइकोलॉजी पे ट्रेड करता हूँ वो एक्सपीरियंस से आता है। जैसे मैं छः सात साल से मार्केट पे काम कर रहा हूँ, ठीक है, आई थिंक एट ईयर्स हो चुका है, टू थाउजेंड 2014 से मैं कर रहा हूँ तो नाइन टेन ईयर्स हो गया ऑलरेडी। तो कैंडल देख देख के ना एक्सपीरियंस हो गया मेरा कि हाँ ये ऐसा कैंडल पैटर्न बन रहा है तो यहाँ पे ये कंडीशन फुलफिल कर रहा है तो मैं यहाँ पे ट्रेड ले सकता हूँ। बट जो न्यू बिगनर्स हैं, जो स्टार्टिंग में अभी ट्रेड कर रहे हो, उनका माइंडसेट उस लेवल का नहीं होगा। तो मैं इसलिए क्या करूँगा, एक सेटअप बना दूंगा कि कुछ ऐसा इंडिकेटर या फिर एक ऐसा सेटअप है मेरे पास जो मैं आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो पे मैं शेयर करने वाला हूँ। अगर उसके अलावा कुछ भी चीज़ आपको जानना है तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, बिकॉज हर किसी का कमेंट को मैं रीड करता हूँ तो मुझे प्राउड फील होता है कि नहीं आप लोग कुछ सीख रहे हो। आज के जो वीडियो बेसिकली जैसे लास्ट वीडियो पे टॉप लाइक मतलब मोस्ट लाइक कमेंट था कि भाई वन मिनट STRATEGY आपका क्या है उसके ऊपर एक वीडियो बना दो, आप कैसे ट्रेड करते हो। तो मैंने सोचा इसके ऊपर तो मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, पर स्टिल मैं आप लोगों को कुछ ऐसा सेटअप देने वाला हूँ जो आप भी उस पर डेमो में प्रैक्टिस कर सकते हो। पहले आप लाइव मार्केट में ट्रेड मत करना, रियल मनी में ट्रेड मत करना, पहले प्रैक्टिस करना, उसके बाद आपको ट्रेड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे मैं कुछ असेट को सिलेक्ट करने वाला हूँ। U S D M X N मैंने सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद मैं और J P I O T C में लेने वाला हूँ and U S D B D T में लेने वाला हूँ। जो जो एसेट पे मैं ट्रेड करता हूँ वही एसेट को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, बिकॉज देखो कुछ एसेट ऐसे होता है आप देख देख के ना वो प्रैक्टिस हो जाता है, एंड कुछ एसेट का जो बिहेवियर अलग होता है, तो इसलिए उसी एसेट पे आप ट्रेड करो जिस एसेट पे आप देखते हो। जैसे U S D P K R पे मैं ट्रेड करता हूँ कभी कभी, euro C H F O T C में देखता हूँ, एंड uh, ऐसे कुछ है बहुत सारे है। तो मैं इतना अभी मैंने सिलेक्ट कर दिया, U S D M X N, U S D J P Y, U S D B D T, U S D N G N और सी एच एफ, जितना भी एसेट है मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। एंड मैं अभी कैसे ट्रेड करूँगा आप देखना, एक एक ट्रेड का एनालिसिस मैं क्या निकालूंगा, साइकोलॉजी को मैं कैसे फाइंड आउट करूंगा एंड कैसे मैं ट्रेड करने वाला हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखोगे गाइज, यहाँ पे देखो एक स्ट्रॉन्ग फॉल दिया, उसके बाद एक रेड कैंडल बना, बड़ा सा रेड कैंडल बना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा ना, यहाँ पे इंडिकेटर सेक्शन में जाऊँगा एंड यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डेट एंड प्राइस रेंज, इसको मैं सिलेक्ट करूँगा एंड इसको मैं क्या करूँगा, ये कैंडल का टॉप पोर्शन से, ये जो बड़ा वाला कैंडल बना है, इस बड़ा वाला कैंडल का हाई से उसका लो तक लेके मैं ड्रॉ कर दूंगा एक लेवल, ठीक है। यहाँ पे लो तक है मार्केट लेवल। तो अभी अगर मार्केट इसके ऊपर ब्रेकआउट करेगा देन मैं ऑफ साइड के लिए जाऊंगा, अगर इस जोन के नीचे जाएगा तो मैं डाउन साइड के लिए जाऊंगा। तो देखना अभी मार्केट कैसे क्लोज करता है, ठीक है। नहीं, ऑफ साइड के लिए मैं जाने वाला हूँ और मैं यहाँ पे तीन चार ट्रेड लेने वाला हूँ, बिकॉज मुझे पता है ये सॉलिड एक ग्रीन कैंडल बनाएगा। क्यों? अभी अगर आप देखते हो ये जो सॉलिड कैंडल बना है, ये ये रेड कैंडल बना है, इस रेड कैंडल का देखना फिफ्टी परसेंट को टच नहीं किया, हल्का सा इसने गैप छोड़ के आया, तो उस गैप को फुलफिल करने के लिए मार्केट जा रहा है। अब देखना ये सॉलिड कैंडल बना के ये जो गैप है उसको पूरा करेगा, अगर ये पूरा भी नहीं करता तो अगला कैंडल फिर से अप जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे तीन हज़ार डॉलर का रिस्क लिया। ऐसे ही मैं इतना बड़ा बड़ा ट्रेड नहीं लेता हूँ। और ये जो आईडी है मैंने ग्रो किया, कल मैंने पंद्रह हज़ार डॉलर समथिंग प्रॉफिट किया था, आप लोगों ने देखा था, तो वहीं से twenty five thousand dollar something profit था एंड वहीं से मैंने आज सेशन को फिर से कंटिन्यू किया।
ठीक है तो ये कैंडल आप देखना, मैं आपको बोल सकता हूँ हंड्रेड परसेंट जो है ये ग्रीन क्लोज होगा बिकॉज़ मार्केट ने ये जो गैप दिया ना, हल्का सा भी गैप देता है, वो एरर कंसीडर किया जाता है मार्केट पे। ठीक है तो ये कैंडल ग्रीन होगा। आप कुछ भी कर लो, मार्केट ये गैप को पूरा करने के लिए गया है, बट मेरे हिसाब से ये कैंडल क्लोजिंग जो है ग्रीन होना चाहिए। ठीक है, देखते हैं, सात मिनट है, सात सेकेंड है, sorry, five second, four second, three second, two second, one second and आप देख रहे हो। ठीक है, तो ऐसे ही ट्रेड मैं नहीं करता हूँ, बहुत सारे साइकोलॉजी फैक्टर्स होते हैं, आपको भी वैसे देखना है। अभी देखो इसने कवर नहीं कर पाया, अगला कैंडल जा रहा है उसको कवर करने के लिए। ठीक है, अगर ये मेरा लॉस हो भी जाता ना तो वन स्टेप मार्टिंगल पे ये विन हो जाता। अब देख रहे हो ना, ये मार्केट जा रहा है उसको, ये जो लेवल है उसको टच करने के लिए। ठीक है, गया उसको टच किया, यहाँ पे देखो हल्का सा इसने गैप छोड़ के आया था। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा ना, हल्का सा मतलब मतलब गैप छोड़ के आया था। अगर मार्केट इसको जाकर टच करके ना यहाँ पे सॉलिड ग्रीन कैंडल बनाता तो अगला कैंडल में डाउन साइड के लिए आता। तो लोग यहाँ पे क्या सोचेंगे ना कि भाई मार्केट नीचे जा रहा है, मैं डाउन साइड के लिए ट्रेड ले लूंगा एंड मार्केट देखना वो यहाँ पे डाउन साइड के लिए ट्रेड ले ले ऊपर चल जाएगा। अभी ये क्या करेगा, मार्केट अगर इसके नीचे क्लोज करता है ना, अगला कैंडल नीचे जाएगा। लोगों को क्या लगेगा कि हम लोग यहाँ पे डाउन साइड के लिए सोच रहे थे, नहीं हुआ, यहाँ पे वो लोग डाउन साइड के लिए ट्रेड लिए, वन स्टेप मार्टिंगल भी ट्रेड लॉस हो गया। अभी वो लोग क्या करेंगे, ऑफ साइड के लिए ट्रेड लेंगे एंड मार्केट नीचे आएगा। आप देखना ओटीसी मार्केट पे आपका थिंकिंग ना थोड़ा सा अलग रखना पड़ता है। ऊपर क्लोज हो रहा है फिर भी मैं यहाँ पे डाउन साइड के लिए ट्रेड लेने वाला हूँ। ठीक है, क्यों? इसको देख के ना बहुत लोग क्या सोचेंगे कि हम लोग पहले तो डाउन साइड के लिए सोच रहे थे कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा, इस कैंडल ने हम लोगों ने डाउन साइड के लिए ट्रेड लिए, अभी क्या हुआ, ये लॉस हो गया, वन स्टेप मार्टिंगल भी लॉस हो गया। अभी वो लोग माइंड क्या करेंगे कि नहीं अभी तो डाउन साइड के लिए नहीं जाएगा मार्केट, अभी ऊपर जाएगा, और आप यहाँ पे ऑफ साइड के लिए ट्रेड लोगे मार्केट नीचे आएगा। तो आपको साइकोलॉजी थोड़ा सा रिवर्स यहाँ पे सोचना पड़ता है, जो लोग सोचते हैं उससे थोड़ा सा अलग सोचना पड़ता है। और यहाँ पे आप देखो ये सेकेंड ट्रेड होने वाला है अपना आज का, ठीक है, उस बेसिस पे आप मैंने कुछ ट्रेड लिया था, तीन चार ट्रेड मैंने खुद से लिया था। अभी अगर आज का सिचुएशन, कल का अगर मैं आपको दिखाता हूँ, कल ये सब लेवल, ये सब ट्रेड था कल का। यहाँ पे अगर आप देखो ये कल तक था, आज मैंने यहाँ पे दो ट्रेड लिया था, विन था, एक ट्रेड लॉस हुआ था, उसके बाद यहाँ पे फिर दो ट्रेड विन हुआ, तीन ट्रेड विन हुआ और एक ट्रेड चल रहा है। ये भी दस सेकेंड टाइम है मेरे हिसाब से हो जाएगा रेड कैंडल। ठीक है, आप देखना हो गया ना। तो ऐसे ही आपको एनालिसिस करना पड़ता है कि मार्केट पे जो मोमेंटम होता है ना, ऐसे ही मोमेंट नहीं होता। आप सोचो कि भाई ये गैम्बलिंग है, ये जो भी है, अगर आपके पास नॉलेज है तो आप कर सकते हो, और प्रॉफिट बनाने में कौन रोक रहा है भाई आपको? जहाँ पे आपको प्रॉफिट बना सकते हो बनाओ ना, ठीक है। तो एक असेट का ये दो ट्रेड मेरा हो गया ऑलरेडी, मुझे यहाँ पे एक ही ट्रेड लेना था, दो ट्रेड लिया। लॉजिक क्या था, ओवरऑल देखोगे कि मार्केट एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड दे रहा था मार्केट डाउन साइड के लिए, एंड ये मार्केट का एक मतलब स्ट्रॉन्ग कैंडल बना था, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इस कैंडल को मैंने आधा कर दिया, टॉप से बॉटम तक मैंने ड्रॉ कर दिया, उसका 50% लेवल को मैंने मार्क कर दिया, यहाँ पे वो लेवल था, उसको हल्का सा इसने गैप छोड़ के आया था और मार्केट नीचे आ गया। अगर उसको टच करके मार्केट नीचे आया होता तो फिर मैं वहाँ पे मतलब डाउन साइड के लिए ट्रेड पोजीशन बना था, बट गैप छोड़ा था, इसीलिए मैं इमीडिएट अपना माइंड सेट को चेंज किया एंड ऑफ साइड के लिए ट्रेड पोजीशन बनाया।
ठीक है? और मार्केट जो गैप छोड़ा था उस गैप को फुलफिल करने के लिए मार्केट गया। अभी देखो जो लोग इस कैंडल को देख के ना यहाँ पे डाउन साइड के लिए पोजीशन बनाए होंगे, ये तो लॉस हो गया उनका। वन स्टेप मार्टिंगल यूज़ किए होंगे तो ये भी लॉस हो गया होगा। अभी जैसे इस हाई को ब्रेकआउट कर रहा होगा, वो सोचेंगे कि मार्केट अब तो ऊपर निकल जाएगा। तो वो लोग वहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे ऑफ़ साइड के लिए ट्रेड ले लेंगे और देखो मार्केट नीचे आएगी। अगर इस लो के नीचे कैंडल क्लोज करेगा, ठीक है, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करूँगा। देखो मैं कैसे ट्रेड कर रहा हूँ वो देखो, ठीक है, लाइव में ट्रेड कर रहा हूँ एंड अकाउंट को ग्रो करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो ग्रीन कैंडल है, इस वीक के नीचे अगर कैंडल क्लोज करेगा देन हम लोग जा सकते हैं, अदरवाइज मार्केट पे ऑफ़ साइड के लिए मार्केट मोमेंटम दे सकता है। तो मैं यहाँ पे एक ऑफ़ साइड के लिए ट्रेड लूँगा और मार्केट कहाँ तक आएगा आप देखना, ये दो कैंडल का फिफ्टी परसेंट लेवल तक मार्केट को आना चाहिए। जहाँ पे मैंने लेवल ड्रॉ किया है, मैं अगर इंडिकेटर सेक्शन में जाता हूँ एंड आपको डेट एंड रेंज सिलेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो कैंडल है यहाँ पे, ये टॉप पोजिशन है एंड ये उसका बॉटम पोजिशन है। तो अगर आप देख रहे हो ये उसका फिफ्टी परसेंट लेवल है, जिसको मार्केट ने टच नहीं किया, रिट्रेसमेंट नहीं किया। ये ये रेड कैंडल अगर इसको टच करके रिट्रेसमेंट किया होता तो फिर मैं वहाँ पे डाउन साइड के लिए सोचता, ठीक है। अभी ये मार्केट ऊपर जाएगा, ये जो लाइन मैंने ड्रॉ किया हॉरिजॉन्टल लाइन, उसको जाके टच करेगा, आप देखना, ठीक है। उसको अगर ब्रेकआउट कर देता है तो मार्केट ऊपर और भी जाएगा, अदरवाइज उसको टच करके फिर मार्केट रिवर्सल होगा। जो भी मार्केट ने गैप छोड़ा उसको फुलफिल करेगा। फाइव सेकेंड टाइम रिमेनिंग है, five four three two one and win, ठीक है। तो आप लॉजिक के साथ आप ट्रेड करो, एनालिसिस कर रहे हो आप लॉजिक के साथ आप ट्रेड करो, इजी प्रॉफिट करोगे। अब देखो मैंने यहाँ पे फिर से एक डाउन साइड के लिए ट्रेड लिया। क्यों ट्रेड लिया? ये जो मोमेंटम है इसका 50 परसेंट को इस कैंडल ने रिट्रेसमेंट नहीं किया था। अभी अगर मैं ये टॉप से बॉटम को कंसिडर करता, इसने रिट्रेस नहीं किया था तो मार्केट को ऊपर जाना चाहिए था, गया वहाँ पे रिट्रेसमेंट लिया, उसके 50 परसेंट के नीचे मार्केट क्लोज हुआ, सॉलिड मार्केट नीचे आ गया, ठीक है। और ये आएगा नीचे, ओवरऑल मार्केट को नीचे ही जाना था। अगर इस लो को ब्रेकडाउन किया होता ना तो मार्केट नीचे जाता, बट नहीं कर पाया, तो मैंने वहाँ पे ऑफ साइड के लिए ट्रेड लिया। इस चीज़ को देख के बहुत लोग ऑफ साइड के लिए सोचेंगे, तो मैं वहाँ पे ऑफ साइड के लिए नहीं जाऊँगा, मैं डाउन साइड के लिए सोचूंगा। एंड मेरा ट्रेड यहाँ पे फिर से एक ट्रेड विन हो रहा है। देखो सिंपल आपको थिंकिंग रखना है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करोगे तो आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो मैंने ये ट्रेड पे दो ट्रेड विन हुआ, यहाँ पे एक ट्रेड विन हुआ। उसके बाद U S D U S D B T T पे हम लोग ट्रेड लेने वाला है, ये ट्रेड भी अपना विन हो गया, ठीक है। यहाँ पे आ साइड हम लोग देखेंगे, इसका लॉजिक क्या समझेंगे यहाँ पे। देखो मार्केट इतना तो एक्सपीरियंस हो गया, मैं कैंडल देख के मुझे पता चल जाता है कहाँ पे क्या देखना है, ठीक है। देखो एक ट्रेंड डाउन ट्रेंड है, मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे नीचे आया ऊपर गया, यहाँ पे देखो इस लेवल पे मार्केट सपोर्ट दिखाया है, एग्जैक्टली लेवल पे मार्केट ने सपोर्ट दिखाया, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन को ड्रॉ करेंगे, हॉरिजॉन्टल लाइन। यहाँ पे इस लेवल पे मैंने इसको थिकनेस को मैं बढ़ा देता हूँ आपको, ताकि ये दिखेगा। एंड मार्केट पे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। जहाँ पे आप देख रेजिस्टेंस देख रहे हो ना, यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, फिर इस लेवल से वन टाइप एक सपोर्ट लिया था, ठीक है। तो मैं इतना तक मैंने ड्रॉ कर दिया। अभी आप, मुझे क्या देखना है, और ये जो कैंडल है डेट एंड रेंज टाइम नहीं मिलेगा शायद मुझे सिलेक्ट करने के लिए बट स्टिल तो अगर इसके, चलो मैं कन्फ्यूज़न में ये ट्रेड ले रहा हूँ, मुझे लगता है ये मार्केट उसका फिफ्टी परसेंट को कवर कर लिया तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक डाउन साइड के लिए ट्रेड लिया। अभी अगर आप देखते हो ये जो ग्रीन कैंडल बना है, ठीक है बेसिकली यहाँ से यहाँ तक लेना चाहिए था। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक कंसिडर करता हूँ तो उसका फिफ्टी परसेंट लेवल को मार्केट ने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका है, आप देखना। इस लेवल से रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे गिरने वाला है, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने लेवल ड्रॉ किया, आप देखना इस लेवल को रेजिस्टेंस बना के फिर मार्केट नीचे आने वाला है। ये जो लेवल मैंने ड्रॉ किया, इसके नीचे तो क्लोज होना चाहिए। अगर नहीं होता है तो फिर हम लोग वन स्टेप मार्टिंगल यूज़ करेंगे। ये उसके नीचे क्लोज हुआ सो that मैंने यहाँ पे डाउन साइड का ट्रेड पोजिशन बनाया। सो देख रहे हो ना थ्री सेकेंड है two second and one second and फिर से विन हो गया। तो आप ऐसे ही है, अगर आपके पास नॉलेज है ना भाई, आप कर सकते हो। मैंने कितना कितना रिस्क ले रहा हूँ, देखो एक एक हज़ार डॉलर का मैं रिस्क ले रहा हूँ, बट अपने रिस्क के हिसाब से मैं यूएसडीटी है तो मैं यहाँ पे अगर यू I N R होता तो मैं एक एक हज़ार का रिस्क ले सकता था, ठीक है। <clears throat> तब देख रहे हो ना कैसे ईजी। अब देखो यहाँ पे दो ट्रेड विन हुआ, यहाँ पे एक ट्रेड विन हुआ, यहाँ पे एक ट्रेड विन हुआ, चार ट्रेड ऑलरेडी हो ही चुका है। अगर आज दिन का देखोगे लीडर बोर्ड पे मेरा आठ हज़ार डॉलर का एक दिन का प्रॉफिट ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो और एक दो ट्रेड देखेंगे, अगर हो गया तो ठीक है, अदरवाइज अभी के लिए बंद कर देंगे। फिर जब मैं सेशन लूँगा टेलीग्राम ग्रुप पे मैं शेयर करूँगा ट्रेड वगैरह, तब मैं आपको ये सब चीज़ शेयर करूँगा। देख रहे हो ना मैं कैसे एनालिसिस करूँ, आप वीडियो बार बार देखना ताकि आपको समझ में आएगा कि क्या क्या चीज़ें देखना पड़ता है और ये एक्सपीरियंस से आएगा, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, देखो ये मार्केट एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड दिया हुआ है, तो मैं प्रीफर करूँगा क्या ऑफ साइड का ट्रेड को फाइंड आउट करने के लिए। अगर ऑफ साइड वाला लेवल को फाइंड आउट नहीं कर पा रहा हूँ एंड उसको ब्रेकआउट कर रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, गॉन टूल को लेने वाला हूँ, ठीक है। एंड ये गॉन टूल का मैं क्या करूँगा, इसका बॉटम से इसका टॉप तक लेके मैं फिर मतलब इसका गॉन को मैं ड्रॉ करने वाला हूँ पूरा वीक से बॉटम तक। अभी अगर आप देखते हो ये पॉइंट सिक्स वन एट का लेवल है, तो ये पॉइंट सिक्स वन एट का लेवल से मार्केट ऊपर जाना चाहिए था, ठीक है, और मार्केट वहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जा भी रहा है। अगर मार्केट ये कैंडल नीचे आता और ये पॉइंट सिक्स वन एट के नीचे क्लोज करता, देन हम लोग वहाँ पे एक डाउन साइड के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। ये देख रहे हो ना, ये ऊपर से नीचे आया, ये पॉइंट फाइव फाइव लेवल को ब्रेक डाउन किया था, ऊपर गया मार्केट उसको टच करके फिर नीचे आया, ठीक है। अभी अगर ये पॉइंट सिक्स वन एट के नीचे कैंडल क्लोज करेगा, देन मैं यहाँ पे एक डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकता हूँ, ठीक है। और एक हज़ार डॉलर का मैं रिस्क लेने वाला हूँ, नहीं कि मैंने आठ हज़ार डॉलर प्रॉफिट बना दिया तो नेक्स्ट ट्रेड पे मैं आठ हज़ार डॉलर का रिस्क ले लूँगा, नहीं, ठीक है। तो तीन चार लाख मेरा डेली का टारगेट नॉर्मली रहता है तीन हज़ार डॉलर का, ठीक है, तीन हज़ार चार हज़ार डॉलर एनफ है, ठीक है। देखो ये कैंडल नीचे खोला भी है, फिर भी मैंने ऑफ साइड के लिए लिया बिकॉज इसका प्रीवियस वाला कैंडल अगर आप देखोगे मेरा पॉइंट सिक्स वन एट के ऊपर क्लोजिंग हुआ, सो दैट मैं यहाँ पे एक ऑफ साइड के लिए ट्रेड एक्सपेक्ट कर सकता हूँ up to this point five point five का लेवल तक एक मार्केट जा सकता है।
ठीक है तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऑफ़ साइड के लिए लिया। ये एक मेजर ट्रेंड था, उसका एक रिट्रेसमेंट था point five and point six one eight Fibonacci पे हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ करना थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है, इसीलिए मैंने यहाँ पे गॉन टूल को यूज़ किया। ठीक है गॉन टूल के हिसाब से अगर आप देखते हो तो आपके लिए पॉइंट सिक्स वन एट का लेवल के ऊपर ये कैंडल क्लोज हुआ तो मैंने यहाँ पे ऑफ़ साइड के लिए सिंपल, ज़्यादा कोई दिमाग भी नहीं लगाना यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक मैंने ड्रॉ किया, उसका पॉइंट फाइव का लेवल को इसने ब्रेक डाउन किया, नीचे आया, पॉइंट सिक्स वन एट के ऊपर क्लोज हुआ ऑफ़ साइड के लिए स्ट्रेट। ठीक है तो हो गया ये फिफ्थ नंबर ट्रेड एंड ये भी ट्रेड विन हो रहा है। दस सेकंड टाइम है, दस सेकंड के बाद ये भी ट्रेड अपना विन हो जाएगा। ठीक है तो मैं ऐसे ट्रेड करता हूँ। एंड देखो, दो मिनट, तीन मिनट ट्रेड क्या होता है ना, मार्केट कभी कभी वॉलेटिलिटी रहता है तो हो जाता है। और दिसंबर ट्वेंटी फाइव फिफ्थ से जनवरी फ़र्स्ट वीक तक, जैसे मैंने आपको बोला था, हर साल ऐसे वॉलेटाइल रहता है। डेट एंड टाइम रेंज को मैं सिलेक्ट करूँगा और ये जो कैंडल बना है, पहला कैंडल है, यहाँ से यहाँ तक मैं ड्रॉ करने वाला हूँ। ठीक है तो ये जो कैंडल बना, इस कैंडल का फिफ्टी परसेंट तो मार्केट आएगा टच करने के लिए, आप देखना। ये जो कैंडल बना, देखो यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक है। ऑर्डर ब्लॉक क्या है, एक ट्रेंड है, उसके बाद देखो मार्केट यहाँ से मार्केट ऊपर गया, लास्ट कैंडल इस इसका लो है, तो इसका बॉडी टू बॉडी मैं कंसीडर कर दूंगा, वहाँ से मार्केट सपोर्ट ले रहा है तो अब जाना चाहिए। बट मैं एक्सपेक्ट करूंगा ये ये जो कैंडल बना, ये जो लास्ट वन मिनट कैंडल बना जहाँ से ऊपर गया, उसका फिफ्टी परसेंट तक मार्केट एक बार आएगा, उसके बाद जाके ऊपर जाएगा। तो मैं यहाँ पे एक डाउन साइड के लिए व्यू बनाने वाला हूँ। एक कैंडल और शायद मेरे हिसाब से रेड बनेगा, पहले ही एंटर कर लिया, तो मेरे हिसाब से मार्केट को ये जो आप देख रहे हो फिफ्टी परसेंट का लेवल है, उसको टच करने के लिए आएगा। वहाँ उसके ऊपर अगर क्लोज करेगा नेक्स्ट कैंडल अप जाएगा, अगर वहाँ पे रिजेक्शन दिखाता है मतलब ब्रेकडाउन करता है तो मैं भी और भी नीचे जा सकता है। बट मैं देख रहे हो ना, ये टच कर लिया ऑलरेडी, ठीक है। हो सकता है इसको टच करके फिर रिवर्सल होकर ग्रीन हो जाए, उसका नहीं बोल सकता, बट मार्केट को यहाँ तक एक बार आना चाहिए था और आया भी हो, ठीक है। तो हमारा एनालिसिस वहाँ पे परफेक्ट हो ही गया। अभी ये कैंडल अगर वहाँ पे होल्ड करता है तो अपना प्रॉफिट होगा, अगर मार्केट इसको ब्रेकडाउन करेगा, सॉरी मतलब रिवर्स हो गया ग्रीन होगा तो फिर लॉस होगा, ठीक है। बट एनालिसिस जैसा हम लोग कर रहे थे कि नहीं इसका फिफ्टी परसेंट को टच करने के लिए आएगा और मार्केट आया भी, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे ये कैंडल जो है रेड क्लोज हो जाएगा, उसके बाद वाला कैंडल में भी ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रेड विन हो जाएगा शायद, दस सेकेंड है हमारे पास, nine eight six five four three two one, and ये ट्रेड भी अपना, ओ सॉरी, चलो ठीक है, ट्रेड विन हो गया। तो मैंने यहाँ पे ऑफ साइड के लिए एक एंट्री और फिर से ले लिया। जैसे हम लोग देखो ये डोजी बनाया बट स्टिल अपना एंट्री परफेक्ट था, तो ट्रेड इसलिए विन हो गया, ठीक है। तो मैं आपको क्या बोला था कि मार्केट आएगा, इसका फिफ्टी परसेंट को टच करके फिर मार्केट ऊपर जाने के लिए कोशिश करेगा, एंड वैसे ही हुआ। यहाँ पे ये ग्रीन भी हो सकता था, मैंने आपको ऑप्शन भी दिया था कि हाँ ऐसा भी हो सकता है, बट मैंने एंट्री परफेक्ट लिया था तो ये ट्रेड विन हो गया। इसको टच करके फिर मार्केट ऊपर साइड के लिए जाएगा। तो जैसे कंप्लीट हुआ मैंने यहाँ पे ऑफ साइड के लिए ट्रेड ले लिया।
ठीक है? तो मैं कंटेंट रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा था टाइम नहीं हो पा रहा था एंड बहुत सारे चीज़ें हैं। मैं अलग अलग प्लेटफॉर्म में ट्रेड करता हूँ, जैसे इंडियन मार्केट को मैं प्रायोरिटी देता था। बट अभी 2024 पे मैं forex मार्केट को मैं प्रायोरिटी दूँगा एंड Crypto का भी बहुत लोग मैसेज कर रहे थे कि Crypto का भी ट्रेड देना, वो भी मैं ट्रेड मतलब जो भी मैं लूँगा उसका एनालिसिस वीडियो मैं आपको मतलब आगे शेयर करने वाला हूँ, ठीक है? तो अभी ये ट्रेड भी देखते हैं, अभी सेवन सेकेंड टाइम रिमेनिंग है seven six five four three two one and ये ट्रेड भी अपना विन हो गया, ठीक है? तो देखो लाइव में आप लोग के साथ ये ट्रेड कर रहा हूँ एंड यही ट्रेड में जो भी ट्रेड लिया हूँ, पूरा हिस्ट्री आप देखो एक एक का ट्रेड आप देखते हो, कल का यहाँ तक मैंने ट्रेड लिया था, उसके बाद ऊपर साइड पर आज का ट्रेड अगर आप देखो, अभी तक एक ट्रेड शायद लॉस हुआ, एक ट्रेड लॉस हुआ एंड आठ नौ ट्रेड जो भी ट्रेड हुई नहीं तो ग्यारह हज़ार डॉलर के आसपास ऑलरेडी मेरा आज का प्रॉफिट हो गया, दस हज़ार नौ nine sixty dollar already profit हो ही है, ठीक है? तो बस एनफ है ना भाई, इससे, इसके ज़्यादा मुझे कुछ चाहिए भी नहीं एक दिन के लिए, ठीक है? और बाकी अब देखो लॉजिक मैंने आपको समझाया है कि यहाँ पे मैंने ट्रेड क्यों लिया, because यहाँ पे देखो जब भी मार्केट एक ट्रेंड चेंज होता है और मार्केट एक सॉलिड ऊपर जाता है तो वहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक होता है। ऑर्डर ब्लॉक जैसे कि सपोज यहाँ पे मार्केट एक सॉलिड ऑफसाइड का मोमेंटम हुआ, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो कैंडल है रेड कैंडल का मैं पूरा टॉप से बॉटम तक लेके मैं ड्रॉ कर दूंगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ कर दूंगा। मार्केट जब आके इसका फिफ्टी परसेंट पे सपोर्ट दिखाएगा तो मैं वहाँ पे ऑफ साइड के लिए प्लान करूँगा। एंड जैसे मार्केट यहाँ से भी ऊपर गया, ठीक है, इस पॉइंट से मार्केट, बट यहाँ पे कोई ट्रेंड है क्या कि डाउन साइड का ट्रेंड, जैसे यहाँ से एक डाउन ट्रेंड आया था फिर रिवर्सल हुआ, यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड हुआ था, यहाँ पे एक रिवर्सल हुआ था, तो ऐसे ही आपको फाइंड आउट करना पड़ता है। तो यहाँ पे एक बॉटम है, ऑर्डर ब्लॉक है, जब मार्केट इस लेवल पे आएगा तो यहाँ से आपको एक सपोर्ट दिखेगा। सो होपफुली गाइस वीडियो आप लोग को अच्छा लगा एंड वीडियो वगैरह चला है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। एंड इस टाइप का जो भी मैं पूरा दिन का मैं एवरीडे जो भी मैं वीआईपी सेशन में ट्रेड वगैरह शेयर करूंगा या फिर पब्लिक ग्रुप में मैं ट्रेड लूँगा, वो ट्रेड को मैं रिकॉर्ड करने के लिए कोशिश करूंगा लॉजिक के साथ कि हम लोग यहाँ पे ट्रेड ले रहे हैं तो क्यों ट्रेड ले रहे हैं, यहाँ पे कौन सा कंडीशन है, क्या है, एंड कंप्लीट में ये सारा चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। एंड वीडियो जो भी मैंने चीज़ें दिखाया है ना, उस चीज़ पर आप जाके प्रैक्टिस करना कि हाँ ऐसा ऐसा कंडीशन हो सकता है। मैंने तीन चार कंडीशन वहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया, ओवरऑल एक हिंट्स दे दिया, उसी हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हो। एंड नेक्स्ट वीडियो पे मैं क्या करूँगा, वन मिनट का एक सेटअप देने वाला हूँ कि ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ टूल होगा, उसको यूज़ करके आप वहाँ पे कुछ कंडीशन फुलफिल होगा तो आप ट्रेड करोगे। एंड uh, बस वही है, होपफुली आज का जो वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा एंड अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, ताकि आपकी लाइक एंड कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है इस टाइप का कंटेंट अपलोड करने के लिए। एंड बस मिलते हैं और एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।